एक married lady अपने एक old friend के पास आने के बाद अपने marriage को सुतारने की कोशिश करती है पर उसे क्या पता था कि उसका old friend ये बहुत ही obsessive और psycho है वो बहुत ज़्यादा dangerous था Hello friends, आज मैं आपको fatal affair ये 2020 की एक Hollywood thriller movie explain करने वाल हूँ अगर आपको अच्छा लगता है तो please इसे like और comment जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमें एक couple को देख सकते है अचानक से उन पर किसे ने war करकर उन्हें मार दिया इसके बाद हमें हमारी main character दिखाए जाती है इसका नाम है Ellie Ellie के husband का accident हुआ था इसके बाद वो city से एक बहुत ही अच्छे से town में move हुए है पहले इनकी marriage में problem थी पर आज कल इस पर वो work कर रहे है वैसे भी उनकी बेटी college के first year में है तो इस वज़े से new town में move करने की perfect opportunity थी Ellie को इस town में ज़र अलग लगता है अपनी बेटी को भी वो miss कर रही थी उसके अजवर्ण ने का कि वो पास ही है चलती से यहाँ पर बहुत जाएगी जादा वरी मत करो इस new town में move होने से पहले Ellie को अपना job थोड़े दिन करना पड़ेगा तो इसी meeting पर वो गई हुई थी वहाँ पर वो डेविड को देखती है डेविड अक्चल में उसका college का friend था इतने सालों बाद एक दूसरे को देखकर यह दोनों बहुत ही surprise थे यह 20 years बाद मिले है डेविड कहता है ऐसा लगता है सिर्फ 20 minutes हुए उसे एली तब जैसे दिखती थी वैसे आज भी दिखती है उतने ही beautiful यह बाद उसने उसे बता भी थी वो उससे कहता हम दोनों को मिलना चाहिए ज़रा catch up करना चाहिए एली उसे हा कहती है बाद में और एक meeting के लिए यह दोनों फिर से मिले आज डेविड एली से फिर से बोचता है कि क्या हम कहीं चल सकते हैं उसे उसे बात करनी थी पर एली के plans थे अपने friend के साथ नाइट आउट के लिए जाने वाली थी एली को idea आया कि डेविड भी उनके साथ चल सकता है उसके friend को कोई भी problem नहीं होगी डेविड भी थोड़ा सा unsure था पर इसके लिए मान गया इसके बाद राद में वो बार में मिले पर एली की friend वहाँ पर पहुची नहीं थी तो एली और डेविड ये दोनों अकेली थे आज ये बहुत सारी wine बिते है एक दूसरे को उन्होंने family के बारे में पूचा यहां में पता चलता है कि डेविड का divorce हो चुका है डेविड ने एली से पूचा कि तुम्हारी family भी perfect है एली कहती है 20 साल आप किसी के साथ रहते हो पर एक दिन लगता है कि वह आपके लिए stranger है यही बाद एली को अपने husband के बारे में आजकल लग रही थी इसके बाद डेविड ने एली से का कि चलो हम dance करते हैं यह बार के बास आए डेविड ने confess किया कि तुम्हारे firm में job लेने से पहले मुझे पता था कि वहाँ पर तुम काम करते हो मैंने सोचा इतने सालों बाद तुमसे मिलना अच्छा होगा तो इस वज़े से मैंने job ले लिया अगर 20 साल बेले तुमने मुझसे शादी की होती तुम्हे stranger की तरह नहीं लगता इसके बाद इन दोनोंने dance किया और बातरूम में जाकर एक दूसरे को किस करने लगते है यह intimate होने वाले थे तबी Ellie realize करती है कि यह सब बहुत ही गलत है उसे जटक कर वहाँ से चली गई उसे sorry कहती है डेविड ने का कोई तुमें appreciate कर पाए ऐसे आदमी को तुम deserve करती हो पर Ellie वहाँ से चली गई वो घर आकर सारी चीजों के वारे में सोचती है अपनी family उसके लिए बहुत ही important थी husband और उसमें problems थे पर फिर भी उससे बहुत प्यार करता था इसके बाद next year में हम डेविड को अपने therapist के साथ देख सकते है डेविड को बहुत ज़्यादा anger issues है इस वाज़े से वो therapy में था अपने divorce को लेकर भी वो बहुत ही ज़्यादा sensitive है आज Ellie से मिलने के लिए उसकी बेटी भी आगे ये सब लोग बहुत ही खुश थे एक दिन काम पर जाते होए Ellie फिर से डेविड से मिली डेविड आकर उसे गहता है कि I'm sorry जो हुआ वो होना नहीं चाहिए था क्या तुम मुझे नाराज हो मैरे call भी तुमने नहीं उठाए Ellie गहती कि ऐसा नहीं है डेविड फिर से उसके साथ कुछ coffee वेगरा लेना चाहता था पर Ellie ने का हमें यह सब यही stop कर दिना चाहिए वो फिर से उससे कोई भी contact नहीं रखना चाहती इस बात से डेविड को बहुत हर्ट लगा और रात में Ellie को call करने की कुशिश करता है पर Ellie ने उसका number block कर दिया डिनर बनाते बनाते Ellie को एक चोट आ कही थी उसके husband ने उसका खैल रखा और रात में दोनों intimate हो जाते है पर हम देख सकते हैं कि इन दोनों उपर डेविड नज़र रख रहा था अगली दिन Ellie का husband Marcus यह उसके new office में उसके लिए full भी लेकर आया हुआ था आज Ellie और Marcus के पास Ellie की call कर डिनर के लिए आने वाली थी उसने अपने साथ date लाई पर ही डेविड था Ellie इस बात से बहुत ही ज़्यादा surprise हो जाती है Marcus ने डेविड से बात की उसके profession के बारे में पूछा डेविड एक्च्वल में एक hacker था जो country के किसी भी high security email को भी crack कर सकता है मारकस डेविड से बुछता है तुम Ellie की coworker से कैसे मिले Ellie की coworker जिसका नाम था Courtney उसने का कि हम दोने लिफ्ट में मिले थे डेविड बहुत ही confident था और मैं उससे attracted हो के Courtney को डेविड के लिए बुरा लगता है क्योंकि अभी-भी उसका divorce हुआ है मारकस ने बुचा कि तुम्हारे divorce क्यों है डेविड कहता है कभी-कभी आपको लगता है कि बहुत सारे सालों बात भी आप जिस आदमी के साथ रह रहे हो वो completely stranger है एक्शुल में Ellie का dialogue था जब कोई भी ध्यान नहीं दे रहा था तो डेविड को किचन में लेकर जाती है कहती है अभी क्या भी कुछ बहाना बना और यहां से निकल जाओ डेविड कहता है हम दोनों के बीच में कुछ हो सकता है हम मेल कर यह work कर सकते है Ellie बहुत ही गुसा थी उसे निकल जाने के लिए कहती है अगले दिन डेविड ने Ellie को एक बहुत एक्सपेंसिव रेकॉर्ड गिफ्ट किया उसमें सौरी का नोट लिखा था Ellie ने फिर उसे कॉल किया और एक जगा पर मिलने के लिए बुलाया डेविड एली से कहता है कि हमारे बीच में जो भी होगा यह हम सब कुछ सिक्रेट रख सकते है Ellie कहती कि हमारे बीच में कुछ भी नहीं होगा डेविड होरों से ब्लैकमेल करने लग जगया कि तुमारे हस्बन को अगर पता चला तो क्या होगा उसे स्टिक्ली ना बोल कर यहां से हो चली के अगली दन कोटनी गुसे में Ellie के पास आई कहती है तुमने डेविड को इस तरीके से धिनर से निकाल के से दिया तुमारा हस्बने अची फैमिली है फिर भी तुम डेविड के साथ अफेर क्यों करना चाहती हो एक्चुल में डेविड ने कोटनी को सारी बाते अलग बताई थी वायकर है इस वज़े से डेविड ने Ellie को जो मैसेज भेजे थे वो Ellie ने उसे भेज़े इस तरीके से वो कोटनी को दिखाता है कोटनी बहुत ज़ादा गुसा हो गई थी Ellie उसे समझाने की कोशिश करती है कि मैं तुम्हारे साथ ऐसा कभी भी नहीं करूँगी पर फिर भी वो मानती ने हर्ट होकर वहाँ से चली गई Ellie ने फिर डेविड के बारे में रिसर्च किया डेविड की तेरविड इसटी Ellie के भी फ्रेंड थी है वो जाकर उसे बात करती है उसने Ellie को बताया कि 20 साल वेले डेविड तुम्हारा दिवाना था तुमने कभी भी उसे नोटी सी नहीं किया उसे बताती है कि डेविड को बहुत ज़्यादा गुशा आता है अपनी वाइफ के साथ डिवास के बाद वो बहुत ज़्यादा डिस्टरब हो गया था Ellie पुछती है कि उसकी वाइफ कहा है तेरे विज ने कहा कि उसकी डेथ हो चुकी है वो अपने बॉइफ्रेंड के साथ थी तब वे उसका किसी ने मर्डर कर दिया Ellie को अब लगता है कि डेविड ने उसका मर्डर किया होगा वो बहुत ज़्यादा डर के डेविड ने Ellie को जब वो दोनों डांस कर रहे थे इसका वीडियो बेजा वो उसे कॉल करती तो कहता है अगर तुमारे हस्बन ने वीडियो देख लिया तो क्या समझेगा Ellie ने गहा कि तुमने आपने एकस वाइफ को मार दिया था अगर कोडने को एपता चलता है तो क्या होगा डेविड कहता है हम दोनों की रिलेशनशिप को मैं इस तरीके से गिव अप नहीं कर सकता Ellie ने फिर कोडने को इमेल किया इसमें डेविड की वाइफ के मर्डर के बारे में लिखा हुआ था कोडने को एइमेल मिलना पाए इस वज़े से डेविड उसके घर पर पहुँच गया उसे एक लांजरी गिफ्ट की और जब वो पहनने के लिए के तब उसने इमेल डिलीट कर दिया आज राते दोनों इंटिमेंट हो जाते है इस वज़े से कोडने एली का फोन उठा नहीं पाई एली कोडने के घर के बाहर ही थी जब डेविड निकला तो उसका वो पीछा करती है पीछा करते करते हो गोल्ड कोड पहुची यहावर आज डेविड मारकस के साथ गोल्फ खेल रहा था वो यह देखकर बहुत ही डर गई डेविड मारकस से गयता है कि तुम्हारी वाइफ को पाने के लिए बहुत सारी लोग मर्डर भी कर सकते है मारकस ने कहा कि मैं बहुत ही फॉर्चुनेट हूँ मेरा एक्सिडन्ट होने के बाद एली ने मेरा बहुत ख्याल रखा पहले हमारे मैरेज में बहुत सारे प्रॉल्म्स थे हमने थेरीपी की और इस एक्सिडन्ट के बाद हम बहुत ही करीब आगे डेविड मारकस को आज कुछ भी नहीं बताता इसके बाद पीछा करते करते एली डेविड जहाँ बर रहता है वहाँ बर पहुच गए वहाँ की रिसेप्शनिस से उसने का कि आज सुबा शायद तुमने मुझे देखा होगा मैं डेविड के साथ थी है उसके घर में मेरा कुछ रहे चुका है क्या तुम मुझे घर की चावी दे सकती हो रिसेप्शनिस ने उससे चावी दे दी घर में जाने के बाद उसने सारी चीज़े चेक की उसके लैपटाप में अलग-अलग फोल्डर्स वो देखती है जिसमें अपनी एकस वाइफ के सारे फोटोस उसमें थे एली के भी अपने घर में अपने हजबन के साथ इंटिमेट होते हुए सारे फोटोस भी इसमें थे यह बात देख करो बहुत जादा डर जाती है पर तभी डेविड वहाँ पर भोच गया एली जल्दी से यही पर नीचे छुप गई डेविड शाहिद उससे ढून लेता पर उसे कोटनी का कॉल आ जाता है उसके पास चला गया एली ने इंस्टेंटली फिर कोटनी को कॉल उसे चेक करती है पर डेविड ने देख लिया उसकोborg कर बात ही इससे पहले डेविड उससे मारने लगा जाता है डेविड वहाँ से चला गया पर एली कोटनी से मिलने के लिए कुश से हर्ट पाकर पुलिस को क्ल कर देती है उसने पुलिस को डेविड के बारे में सब कुछ कुछ बता दिया पूलिस डेविड को पकड़ने की कोशिश करते हैं पर उसके अपार्मेंट में नहीं था मारकस भी थोड़े दिर में यहाँ पहुँच गया घर चलने पर एली उसे सब कुछ बता देती है एली ने उसे समझा कि वो सिर्फ एक मुमेंट था उसका कोई भी मिन नहीं है मैं तुमसे ही हमाई फैमिली से बहुत ही प्यार करती हो मैं कभी भी इसे छोड़ना नहीं चाती है मारकस भी सारी बात समझ लेता है उसने एली को माफ कर दिया नेक सिन में हम देखते है कि डेविड ने एक बेगर को पकड़ा अपने कपड़े उसे पहना दिये और डेट बाड़ी मिली है कि डेविड है या नहीं ये कंफरम नहीं हुआ डिरेक्टिव ने एली के बास आकर ये सारी बात उसे बता दिये एली भी अब जारा रिलाक्स थी कि इस सारी चीजों से अब वो छूट चुकी है एली को अपने ऑफिस से मैसेज आता है कि कुछ इंप ताकि तुम्हारा हस्बन जड़ा फाइट करेगा पर उसने कुछ भी फाइट नहीं किया अब सबसे जादा इंपॉर्डन बात ये है कि हम दोनों एक साथ है हम मिलकर एक न्यू लाइफ स्टार्ट कर सकते हैं एली भी उसके हाव में हाव मिलाती है पर उस पर उसने चाकु स से वार करने की कोशिश किये डेविड ने उससे चाक को छीन लिया उसे जोर से मार दिया जिसे ओ बेहोश हो गया नीचे वेस्मेंट में मारकस और उसकी बेटी को डेविड ने बान कर रखा था बाहर पुलिस की गाड़ी भी आ चुकी थी ये सब इसे देखने के ले गए त मारकस जल्ली से अपने बेटी को कार में बिठा अ Όसके से आगे बेश देता है एली पूलिस को क्वान्टैक रहे थी तब ही डेविड ने उसपर हमला कर दिया डेविड ली से खाता है कि मुझे कभी भी नहीं लगा था यी चीज़े इतने आउट ऑफ कंड़्ोल हो जा किया और मारकस उस पर हमला कर देता है इन दिनों में बहुत फाइट हुई यह मांटन की एज पर थे और डेविड वहां से नीचे गिरने लग गया यह ने उसका हाथ पकड़ कर अगा था उसे मरने देना नहीं चाहती थी डेविड नोटीस करता है कि इतना सब कर लिया है इस टाउन में आना इन्हीं मिस्टेक लगी थी तो फिर से सिटी में चले जाते जहां एली को अच्छा लगता है यह सारी फैमिली बहुत खुश थे और इसी मुमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है डेविड दिखने में तो बहुत ही नॉर्मल लगता था पर एल हो पाना चाहता है यह प्यार एली और मारकस की बीच में है और इसके बीच में नहीं आ सकता इस वजह से उसने खुद हाथ छुड़ा लिया और सुसाइड कर लिए इसे के साथ आज का वीडियो हम कतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और किया है